अस्सलाम वालेकुम dear students of class seventh. आपको पता है कि लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था चैप्टर नंबर फोर हीट के बारे में और आज जो है हम डिस्कस करने जा रहे हैं about the transfer of heat और जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि हीट किस तरह ट्रांसफ़र होती है solids में, किस तरह liquids में और किस तरह गैस में। यहाँ पे आप जो है <clears throat> जैसे कि आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं और इधर जो आपको नज़र आता है एक वेसल नज़र आता है और वेसल को हीट किया जा रहा है, इसमें कोई चीज़ रखी गई है और वो हीट अप होता है तो उसमें जो है कोई चीज़ पकाई जा रही है और वो चीज़ जो पक रही है इसमें वो जो है जैसे कि हम बहुत सारी चीज़ें घर में पकाते हैं और आपने एक्सपीरियंस किया होगा, आपकी लाइफ में भी बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे हुए होंगे कि आपने किसी चीज़ को टच किया, घर में कोई चीज़ जैसे गिलास है हमारे हाथ में, उसको हम टच करते हैं, उसमें हॉट टी रखी गई है, तो कुछ टाइम के बाद अगर हमारे हाथ ठंडे होते हैं, जैसे सर्दियों का मौसम होता है हमारे हाथ ठंडे होते हैं तो ये कुछ टाइम के बाद गर्म हो जाते हैं। या अगर हम जूस पीते हैं और वो फ्रिज में रखा गया बहुत ठंडा है और जब हम उसको हाथ में लेते हैं तो हाथ में लेने के बाद जो है वो जूस जो है उससे हमारे हाथ ठंडे हो जाते हैं। तो ये जो है ये किस वजह से, ये transfer of heat की वजह से होता है। तो हीट जो ट्रांसफर होती है from an object which is hotter to an object which is cold. तो हीट ट्रांसफर कहाँ से होती है? अगर कोई चीज गर्म है उसे हीट ट्रांसफर होती है, जो चीज सर्द होती है इस का अंदाजा आप लगा सकते हो। आप जो है अगर फ्राइंग पैन जो होता है और उसका जो हैंडल है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। अगर आपके हाथ में लोहे का राड है तो आप कुछ टाइम के बाद वो आग में डाल दो, अगर आग जल रही है उसमें रख दो और आठ दस मिनट के बाद उसको टच करो और आप देखो कि अगर आग कंटिन्यू जल रही होगी तो वो बहुत गर्म होता है और दूसरे एंड से उसको पकड़ना जो है हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है फिर, क्योंकि वो बहुत गर्म हो जाता है। इसी तरह से आ, आपने ये भी देखा होगा कि फ्राइंग पैन जो होता है <clears throat> जो इस्तेमाल किया जाता है आ, हमारे घरों में <clears throat> तो उसमें क्या होता है, उसकी जो हैंडल होती है, वो हैंडल जो है वो प्लास्टिक की होती है या वुड वुड की होती है, लकड़ी की होती है या प्लास्टिक की होती है तो वहाँ से गर्मी का ऐसा समय नहीं होता है। या अगर जो फ्राइंग पैन है, उसका जो हैंडल है, वो किसी मेटल का होगा, जिस मेटल का फ्राइंग पैन बना है तो फिर हमें क्या होगा, हमें जो है हमारा हाथ जल सकता है उससे। और इसलिए जो है, इस बात से हमें अंदाज़ा होता है कि ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट जो है, ये किस तरह आ, <clears throat> होती है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो सॉलिड्स में हम सबसे पहले देखते हैं कि transfer of heat in solids transfer of heat in solids तो सॉलिड में क्या काम करेंगे? जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिखाया गया है कि एक आयरन रॉड है और आयरन रॉड पे वैक्स लगाया गया है चार पाँच जगह और उस वैक्स पे फिक्स की गई छो स्मॉल आयरन पिन जो होती हैं, आयरन नीडल्स जो होते हैं छोटे छोटे तो वो फिक्स की गई है और एक एंड पे कैंडल जला के रखा है और दूसरा एंड जो है वो दो ब्रिक्स के दरमियान रखा गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और जब कैंडल जलता है तो जलने के साथ क्या होता है कि जो पहला पिन होता है वो नीचे गिर जाता है। जो कैंडल के साथ में पहला आता है, नंबर वन पे जो आता है, जब हम कैंडल से स्टार्ट करते हैं वो पहले गिरता है, फिर दूसरा सेकंड जो पिन होता है, जैसे कि आपको नज़र आता है, वो गिर रहा है, और उसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा, लास्ट पे जो है नंबर फाइव जो है वो गिर रहा है। इसका मतलब हम अंदाज़ा लगा सकते हैं जो ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट है ये इधर से मतलब फ्रॉम जो कैंडल एंड होता है रॉड का, वहाँ से ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट होती है। आगे आगे जब हम ब्रिक की तरफ़ बढ़ते हैं तो जो पिन्स हैं, आयरन नेल्स हैं, वो गिरते जा रहे हैं और लास्ट वाला जो ब्रिक के साथ होता है आयरन नेल, लास्ट पे वो गिरता है। तो इस बात से हमें अंदाज़ा लगता है कि सबसे पहले जो रॉड, आयरन रॉड का जो एंड होता है कैंडल की तरफ़, वो बहुत गर्म होता है, वो बहुत गर्म हो जाता है और धीरे धीरे ये हीट जो है ये ट्रांसफ़र होती है आगे और लास्ट पे पूरी जो रॉड होती है वो गर्म हो जाती है और जो वैक्स होता है वो पिघल जाता है और जो पिन होती है वो आ, सारी पिन्स जो होती हैं जो कैंडल वैक्स के साथ फिक्स की गई हैं आयरन रॉड के साथ, वो गिर जाती हैं। और इसी को बोलते हैं ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट। तो ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट की डिफिनेशन आपको यहाँ स्क्रीन पे भी दी गई है। तो ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट जो है वो आ, हम डिफाइन करेंगे और आप पढ़ोगे स्क्रीन पे भी, आपकी बुक का जो पेज नंबर 46 है वहाँ पे भी दिया गया है। और ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट जो है इसमें जो है the process by which heat is transferred from the hotter end to the colder end of an object is known as conduction. इस प्रोसेस को बोलते हैं कंडक्शन। तो कंडक्शन किन में होता है? यहाँ पे हमने देखा आयरन रॉड जो ये सॉलिड है, तो सॉलिड्स में कंडक्शन का प्रोसेस होता है। Heat transfer in solids is called conduction. और जो है इसके बाद ये जो सब्सटेंसेस होते हैं जिनमें ट्रांसफर ऑफ़ हीट होती है, मटेरियल्स जिनमें which allow heat to pass through them easily are called conductors. और वो मटेरियल्स जिनमें हीट ट्रांसफ़र होती है इजीली उनको कंडक्टर्स बोलते हैं। इसमें अल्मोनियम आता है, आपके जो बर्तन होते हैं वो अल्मोनियम के होते हैं। वो अल्मोनियम के इसलिए होते हैं क्योंकि वो कंडक्टर्स होते हैं, इनमें इजीली हीट ट्रांसफ़र होती है और इसमें जो भी चीज़ हम पकाते हैं वो जल्दी तैयार आती है। उसके बाद जो है आयरन है, जैसे कि आपने देखा अभी जो कैंडल के ज़रिए से ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट जो है वो आयरन रॉड में हो गई और जो है जो वैक्स से फिक्स की गई थी आयरन नेल्स या पिन्स वो गिरना स्टार्ट होती हैं जब आयरन रॉड जो है वो गर्म हो जाती है। और <clears throat> उसके बाद हो गए कॉपर। कॉपर जैसे जिसको आप जो है जो <clears throat> कॉपर होता है आप तो, तो त्रामा ही कहते हैं इसको। तो कॉपर जो होता है, कॉपर जिसकी कलाई की जाती है, जो कॉपर के बर्तन होते हैं जिनकी कलाई की जाती है, उनमें भी ट्रांसफ़र ऑफ़ हीट जो होती है वो जल्दी होती है, इसलिए इनको कंडक्टर्स कहा जाता है। और वो सबस्टेंसेस जैसे पेपर है, अगर पेपर जलता है तो एक एंड से हम इसको हाथ से पकड़ सकते हैं, दूसरे एंड से वो जलता रहता है। इस तरह अगर आ, कोई स्टिक है वो जलती है एक एंड से, दूसरे एंड से उसको हम पकड़ते हैं। लेकिन अगर आयरन रॉड एक साइड से बिल्कुल गर्म होगी, हॉट होगी, उसको दूसरे साइड से हम नहीं पकड़ सकते हैं। क्यों नहीं पकड़ सकते? क्योंकि इसमें जो है ये पूरा हॉट हो जाता है।
और इस की, और इसीलिए जो चीज़ जो है जिसमें हीट ट्रांसफ़र होती है उसको बोलते हैं कंडक्टर। और इंसुलेटर जो होता है जिसमें हीट ट्रांसफ़र नहीं होती, उसी पेपर की एग्जांपल ले लो आप, वुड की एग्जांपल ले लो आप, क्लॉथ की एग्जांपल ले लो आप, और प्लास्टिक की एग्जांपल ले लो आप। <clears throat> एक एंड से अगर जलेगा भी, लेकिन दूसरे एंड से हम इसको आराम से पकड़ सकते हैं हाथ में, तो इसका कोई, इससे कोई नुकसान नहीं होता है। तो इस, इसी तरह से जो वाटर है या एयर है वो पोर कंडक्टर्स ऑफ हीट कहलाते हैं। तो इनमें किस तरह हीट ट्रांसफर होती है ये हम आगे पढ़ेंगे। तो इसके लिए जो है आप <clears throat> की स्क्रीन पे भी मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे जो है एक convection of heat in water ये किस तरह होता है। यहाँ पे आप देख लो कि होता क्या है, जब हीटर पे रखा जाता है किसी बर्तन को जिसमें पानी है, और तो सबसे पहले जो बर्तन होता है, बर्तन जो है जैसे किसका है, कॉपर का है या अल्युमिनियम का बर्तन है, वेसल है, वो हीट रिसीव करता है फ्रॉम स्टोव या गैस, नीचे जो रखा गया है बर्नर यहाँ हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पे बर्नर दिखाया गया है ऊपर जो है जो फ्लास्क है उसमें रखा गया है पानी, और ये हम लैब में इस, इसका टेस्ट कर सकते हैं। तो घर में आमतौर पे होता है, आपको घर में जो है पानी गर्म करना होता है, चाय बनानी होती है, तो आप यही प्रोसेस करते हो, लेकिन इसकी तरफ हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। आज हमें पढ़ना है तो आज आप अच्छे से घर में भी देख सकते हो इस चीज़ को, किस तरह से पानी गर्म होता है और ट्रांसफ़र ऑफ हीट जो है, फिर जिस चीज़ में हमने आ, पानी रखा है और फिर पानी गर्म होता है, सबसे पहले आवाज़ आती है, जो मॉलिक्यूल्स पानी में होते हैं वो हिलना स्टार्ट होते हैं, और उसके बाद जो है पानी गर्म होता है, और इस प्रोसेस को बोलते हैं कन्वेक्शन। इस प्रोसेस तो इसमें होता क्या है कि जब हम फ्लास्क में, मिसाल के तौर पर हमने पानी रखा, नीचे बर्नर रखा है, और इसमें जब पानी आता है, ये गर्मी हासिल करता है पानी, जो नीचे बॉटम में पानी होता है, पानी के मॉलिक्यूल्स वो ऊपर चढ़ते हैं और ऊपर कोल्ड होते हैं वो नीचे आ जाते हैं, और इसी तरह से ये होता रहता है प्रोसेस। फिर वो जो वाटर मॉलिक्यूल्स ऊपर गए हैं वो ठंडे हो जाते हैं और उनकी जगह जो फिर वाटर मॉलिक्यूल्स नीचे बॉटम के साइड गर्म होके आते हैं, तो ये उनकी जगह लेते हैं। इस तरह से कंटिन्यूअसली ये प्रोसेस चलता है। और साइड्स में भी जो फ्लास्क के यूटेंसिल के जो आ, ये वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो नीचे आते हैं और <clears throat> जो है वाटर ऊपर चला जाता है गर्म। इस तरह से ये प्रोसेस कंटिन्यू होता है और लास्ट पे जो है वाटर बॉयल होना स्टार्ट होता है और फिर इस प्रोसेस को बोलते हैं transfer of heat in liquids is called convection. तो दो प्रोसेस आ गए, कंडक्शन हो गया transfer of heat in solids, convection हो गया transfer of heat in liquids. और इसके अलावा आपको जो है इसमें पढ़ना है,
आगे हम पढ़ेंगे और आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।